15 सितंबर से asia cup का आगाज़ हो चुका है। आपको बता दें कि पहला मैच श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेला गया था। यहाँ पर बांग्लादेश की टीम ने श्रीलंका की टीम को 137 रनों से मात दी है। चलिए asia cup की इन्हीं सारे बातों पे कि कैसे जो है बांग्लादेश उभर के आई, कल के मैच के बारे में और आने वाले मैचों के बारे में हम बात करेंगे आपसे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुश्रुति और आप देख रहे हैं next9sports. आज हमारे साथ हमारे स्पोर्ट्स एडिटर अभिलाष जुड़ चुके हैं। Welcome Abhilash.
Thank you Shruti.
Abhilash, अ, कल का मैच जो कि एक रोमांचक मैच कहा जा सकता है, अ, बोर्ड पे ज़्यादा रन नहीं थे, श्रीलंका जैसी टीम को जीतना बनता था, लेकिन वहाँ पे उन्होंने अ, अपने विकेट्स जल्दी जल्दी गंवाए और कहीं ना कहीं वो मैच हार गए।
<clears throat> देखिए श्रुति, यहाँ पर जो दुबई की जो कंडीशंस है, अबू धाबी में मैच था, ये दोनों ग्राउंड्स की जो कंडीशंस हैं यहाँ पर 250-260 रन बहुत होते हैं।
हम्म,
ये आप ये मान लीजिए कि साढ़े तीन सौ, चार सौ रनों के बराबर है। और कहीं ना कहीं श्रीलंकाई टीम ने मौका दिया है बांग्लादेश को। आपको बता दूं कि 10 रन पर 3 विकेट गिर चुके थे और उसके बाद अब मुशफिकुर रहीम ने एक बेहतरीन बल्लेबाजी की और बीच में ऐसा लग रहा था कि मुशफिकुर रहीम को थोड़ा दिक्कत आ रही है, लेकिन विकेट इतना भी ख़राब नहीं था कि आप जिस तरह के से आउट हुए।
हम्म,
तो कहीं ना कहीं ये बात दर्शाता है कि बांग्लादेश का बैटिंग लाइनअप भी अब मजबूत है। बॉलिंग में तो नो डाउट पिछले 5 साल में बांग्लादेश की बॉलिंग बेहतरीन हुई है। मुस्तफ़िजुर रहमान जब से आए हैं, मशरफ़ मुर्तज़ा हैं, तो यहाँ पर टीम इनकी बहुत अच्छी है। यहाँ पर इनका जो मेन जो कैलिबर दिखा है ये बल्लेबाजी में दिखा है। मुशफिकुर रहीम क्या कर सकते हैं ये हम सबने देखा है और दूसरे खिलाड़ी बने हैं asia cup में जो सबसे हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर उन्होंने बनाया है।
हम्म,
पहले नंबर पर विराट कोहली ऑफ कोर्स 183 की पारी खेली थी, लेकिन कल जो 144 रन की पारी है, इस पारी ने दिखाया है कि बांग्लादेश में बात तो है, लेकिन अभी तक इन्होंने कोई टूर्नामेंट जीता नहीं है। अगर यहाँ पर इस जीत से अगर उनका मनोबल बढ़ता है तो शायद ये जो है ये टीम और आगे जा सकती है, क्योंकि ये जो है ये ग्रुप ऑफ डेथ है।
हम्म,
श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान ऑलमोस्ट सिमिलर टीमें हैं, क्योंकि श्रीलंका को अब हम उस शैली में नहीं गिन सकते हैं जिस तरह की परफॉर्मेंस हो रही है। ये, ये वो टीम नहीं है जब कुमार संगकारा, महेला जयवर्धने, सनत जयसूर्या जैसे बल्लेबाज होते थे। तो कहीं ना कहीं श्रीलंका को अब सोचने की ज़रूरत है। और उनके कप्तान को मैं सुन रहा था, एंजेलो मैथ्यूज़ को, उन्होंने कहा कि भाई आ, हमारी बल्लेबाजी ख़राब हुई, हम ये नहीं कहेंगे कि पिच ख़राब थी या कंडीशंस ख़राब थी, गर्मी बहुत है, लेकिन सब कॉन्टिनेंट की जो टीमें हैं वो गर्मी से उतना तालमेल बिठाती हैं, टेस्ट मैच खेलते हैं दिन दिन में, तो उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए।
हम्म, हम्म, बिल्कुल। हम्म।
यहाँ पर साफ तौर पर ख़राब बल्लेबाजी हुई श्रीलंका की, इस वजह से शायद उन्हें एक रन से हार का सामना करना पड़ा।
श्रीलंका की बॉलिंग की बात करते हैं, एक टाइम था जब श्रीलंका की बॉलिंग भी जो है सबसे हाई पिच मानी जाती थी। यहाँ पे लसित मलिंगा के अलावा मुझे नहीं लगता कि किसी भी श्रीलंकाई बॉलर ने उतना अच्छा परफॉर्म किया है जितना उन्हें करना चाहिए था, जितना उनका कैलिबर।
बिल्कुल देखिए श्रुति, अब ये हर टीम में हम देखेंगे क्योंकि अब लगभग सभी टीमों के 20 से 25 मैचेस बचे हैं वर्ल्ड कप को अगर देखा जाए, और asia cup हमेशा एक वर्ल्ड कप की तैयारी के तौर पर माना जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
कभी भी अगर asia cup रखा जाता है तो या तो वर्ल्ड टी ट्वेंटी से पहले या फिर वर्ल्ड कप से पहले रखा जाता है, क्योंकि एक तैयारी हो जाती है आपकी।
हम्म।
यहाँ पर बड़ी बात यह है कि लसित मलिंगा को वापस ही इसीलिए लाया गया क्योंकि इनकी गेंदबाजी में वो धार नहीं है। आज सही कहा आपने, यहाँ पर मलिंगा ने कल वापसी करते हुए पहले ही मैच में चार विकेटें हासिल की हैं, तो मलिंगा को अभी भी टीमें नहीं खेल पा रही हैं।
हम्म। चार विकेट। हम्म।
बड़ी बात यह है कि श्रीलंका के पास अकेले मलिंगा पर आप कुछ नहीं कर सकते, आपके स्पिनर्स उस लेवल के अब नहीं हैं।
हम्म।
शनाका को मैं देख रहा था, वो इतनी आउटसाइड द ऑफ इन्होंने गेंद फेंकी है। दूसरी बात, कल पंद्रह कैच छोड़े हैं श्रीलंका ने, तो अगर आप कैचेस नहीं पकड़ेंगे तो बड़ा मुश्किल है।
हम्म। अभिलाष, और एक जो प्लस पॉइंट हमें देखने को मिला है इस मैच में वो था तमीम। तमीम ने जिस हिसाब से वो रिटायर्ड हर्ट हुए, उसके बाद एक हाथ से आके बैटिंग करना, अपनी विकेट बचाए रखना, और टेंथ विकेट पे हम, मुझे याद है कि two hundred twenty nine something था और उसको जो है उन लोगों ने बढ़ाया टू सिक्सटी टू तक अपना स्कोर किया। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे वो अपने देश के लिए खेलने का जज्बा दिखाई दिया तमीम के लिए।
बिल्कुल, अगर आप वहाँ पर अपने नेशन के लिए गए हैं तो ये जज्बा तो दिखाना पड़ेगा। मैंने ग्रीम स्मिथ को देखा था इससे पहले करते हुए, टूटे हाथ से बल्लेबाजी करने आए थे वो, उनका तो हाथ पूरा ये टूट चुकी थी कलाई, लेकिन तमीम इकबाल ने बहुत अच्छी एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट शो की है अपने देश के लिए, अपने कंट्री के लिए एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया था, जिसकी वजह से उनकी टीम को जीत भी मिली।
हम्म।
और यही अगर जो जैसा कि आपने कहा कि दो सौ उनतीस पर बैटिंग करने आए थे, यही स्कोर अगर एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे, दो सौ होता तो श्रीलंका शायद ये मैच जीतता, क्योंकि जिस तरह का स्टार्ट मिला था श्रीलंका को, ऐसा नहीं था कि स्टार्ट नहीं मिला।
हम्म। बिल्कुल।
उपुल थरंगा ने अच्छा स्टार्ट दिया, दूसरी गेंद पर छक्का जड़ दिया था, तो स्टार्ट लिया, उसके बाद ये अपनी ही बैटिंग लाइनअप से ओवरकम नहीं कर पाए, जहां पर दो तीन विकेटें गिरी, प्रेशर में आई टीम, और बांग्लादेश ने उसके बाद बेहतरीन गेंदबाजी की।
हम्म हम्म। हम्म।
शाकिब की बात करें, मुस्तफ़िजुर की बात करें, मशरफ़ मुर्तज़ा की बात करें, तो यहाँ पर एक संतुलन है। इस टीम में अगर कमी है बांग्लादेश के पास ना, सिर्फ इनकी बल्लेबाजी है, और कहीं ना कहीं वो कमी दूर होती हुई दिखाई दी।
बिल्कुल। अभिलाष, पहला मैच हो चुका है, हमने देखा कि यहाँ पे कैसे जो है पिच टर्न किया, कैसे कैसे पिच का क्या-क्या चीज़ें थी। तो अब जो इंडिया और पाकिस्तान का मैच है, जो कि सबसे बड़ा मैच माना जाता है हर आ, मतलब हर हिंदुस्तानी और हर पाकिस्तानी के लिए, ये एक डू एंड डाई सिचुएशन होती है, मतलब कि आ, इतना ज़्यादा हमें अच्छा लगता है कि हम जो है इस, इसी मैच का इंतज़ार करते हैं।
आ, बिल्कुल श्रुति, हाई वोल्टेज मुकाबला होता है, सही कह रही हैं आप।
तो बिल्कुल।
तो मैं तो यही कहूँगा, देखिए थोड़ा सा मैं ना फिक्सचर्स से बड़ा मुझे बड़े अजीब से लगे, क्योंकि देखिए भारतीय टीम का मैच है 18 सितंबर को हांगकांग के साथ और पाकिस्तान का मैच आज है।
हम्म। अच्छा।
तो ये दोनों मैचेस अगर भारत भी हांगकांग को हरा देता है, पाकिस्तान भी हांगकांग को हरा देता है, तो ये सुपर चार में तो पहुंच ही जाएंगे।
हम्म।
तो फिर भारत पाकिस्तान का जो वो एक हाई वोल्टेज वाला, जो आप कह रही हैं, हाई वोल्टेज वाला जो मुकाबला होता है, फिर वो महज एक औपचारिकता रह जाएगा। लेकिन फिर भी भारत पाकिस्तान जब आमने सामने होते हैं तो ये it's a match of nerves कहते हैं इसे।
हम्म।
और शायद अब भारत को भी ये समझ लेना चाहिए कि उन्हें अच्छी बल्लेबाजी करनी पड़ेगी, क्योंकि ये टूर्नामेंट में आपके पास अगर एक थोड़ा सा श्रीलंका को हम आउट कर दें, श्रीलंका और हांगकांग को, तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये तीनों ही टीमें जो हैं बड़ी डेंजरस टीम है और इनकी गेंदबाजी बहुत बहुत ही एक अलग लेवल की है।
हम्म।
और शायद अफगानिस्तान यहाँ पे ज़्यादा डेंजरस होगी, क्योंकि जिस तरह की पिच दिखी है कल अबू धाबी में, राशिद खान बहुत ख़तरनाक साबित होने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
और इनका एक और खिलाड़ी है, मैं नाम उनका भूल रहा हूँ, लेकिन जी हाँ, मुशफिकुर, मुशफिकुर नाम इनका है। और कहीं ना कहीं उस खिलाड़ी ने एक आईपीएल में भी हमने देखा एक अच्छी गेंदबाजी, जादरा, तो उन्होंने एक बेहतर गेंदबाजी की है।
हम्म।
और यहाँ पर जब बॉल फ्लाइट होकर आएगी ना तो शॉट्स खेलना उतना ही मुश्किल होगा। यहाँ पर भारत को बहुत संभल कर खेलना है। और भारत पाकिस्तान मैच की अगर बात की जाए तो यहाँ पर पाकिस्तानी टीम पूरा चढ़ के खेल रही है। सरफराज अहमद ने कहा कि हम भारत को हराकर मोमेंटम हासिल करने की कोशिश करेंगे, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी की जीत को हम भूलेंगे और भारत को एक बार फिर हराएंगे।
हम्म।
तो अभी तक भारत की तरफ से ऐसा कोई बयान नहीं आया है। कप्तान रोहित शर्मा ये कह रहे थे कि हमें कंडीशंस तालमेल बिठाना पड़ेगा, आधी टीम तो आप आज पहुंचेगी, यानी कि आपके आठ प्लेयर वहाँ पर हैं, सात प्लेयर आपके आज पहुंचेंगे।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो अब टीम को प्रैक्टिस करने का टाइम नहीं है। आप अगर आपको practice as a practice match ही लेना है तो हांगकांग वाले मैच को ही प्रैक्टिस मैच बनाना पड़ेगा आपको।
बिल्कुल। अ, अभिलाष, जैसे कि हमने बताया कि अ, सरफराज अहमद का एक बहुत बड़ा बयान आया था इस पर, पर अ, अगर हम बात करें पाकिस्तान और इंडिया की तो जितने भी बड़े टूर्नामेंट्स हुए हैं उस पर कभी भी पाकिस्तान इंडिया को हरा नहीं पाया except for ICC champions trophy.
हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि इस मैच को हम कैसे देखते हैं?
देखिए, आईसीसी के टूर्नामेंट्स में वर्ल्ड कप में टीम इंडिया जो है कभी हारी नहीं है पाकिस्तान से, लेकिन asia cup में भारत का पलड़ा जो है वो भारी रहा है पाकिस्तान पर।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन ये हमें बिल्कुल नहीं भूलना होगा, श्रुति, कल मैंने एक खबर भी की थी कि यहाँ पर यूएई में जब मैचेस होते हैं, शारजाह में इतना ख़राब रिकॉर्ड है भारत का पाकिस्तान के खिलाफ, सैंतीस मैचों में भारतीय टीम ने महज सात से आठ बार जीत हासिल की है और पूरा का पूरा एक तरफा मुकाबला चला रहा है।
हम्म।
और ये बात शोएब अख्तर भी कह चुके हैं कि उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में जब हम शारजाह में खेलते थे तो हम थक चुके थे भारत को हरा हरा के।
हम्म।
अब अगर गांगुली टेक ओवर नहीं करते कैप्टनसी तो शायद भारतीय टीम उस लय में नहीं आती।
हम्म।
यहाँ पर दुबई में पाकिस्तानी टीम भारत पर बहुत ज़्यादा भारी पड़ने वाली है, ये बात तो सभी जानते हैं। लेकिन अब यहाँ जिस तरह की कल पिच दिखी है, भारतीय गेंदबाज भी बहुत भारी पड़ेंगे।
हम्म।
यहाँ पर चहल, कुलदीप यादव की तो जोड़ी है ही, साथ ही अगर यहाँ पर केदार जाधव को भारतीय टीम खिलाती है तो भारतीय टीम के पास एडवांटेज है। आपके स्पिनर्स को, आपके बल्लेबाज इतने इतने भी ज़्यादा एडवांस नहीं है पाकिस्तान के। थोड़ा सा अगर एक फ़खर ज़मान को हटा दिया जाए और हरीश सोहेल को हटा दिया जाए तो इतनी ज़्यादा दम नहीं है पाकिस्तान की बल्लेबाजी में। बस ये है कि आपको अगर थोड़ा सा देख के अगर आप खेलेंगे तो शायद आप उन्नीस तारीख का मुकाबला जीत सकते हैं, लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूँ मोमेंटम पाकिस्तान के साथ है और पाकिस्तान थोड़ा सा ज़्यादा फेवरेट मानी जा रही है।
और अभिलाष, हमारी बैटिंग की बात करें, क्योंकि भारत की बैटिंग स्ट्रांग मानी जाती है, पर इधर कुछ दिनों से जो हमने देखा था कि हमारी बैटिंग भी स्ट्रगल कर रही थी, तो आपको क्या लगता है हमारा बैटिंग लाइनअप क्या होना चाहिए?
हम्म। देखिए बैटिंग लाइनअप श्रुति, मैं तो अगर अपनी ओपिनियन से बताऊँ तो लगभग टीम चेंज करनी पड़ेगी रोहित शर्मा को, जो खिलाड़ी आपके लिए रन्स कर रहा है। देखिए मनीष पांडे मैं हमेशा नाम लेता हूँ, एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो आपको रन्स करके दे सकते हैं।
हम्म।
अभी विराट कोहली नहीं है, अगर ये राहुल को खिलाते हैं तो राहुल के साथ एक रिस्क हो जाएगा, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं, क्योंकि इंग्लैंड दौरा कंप्लीट करके आए, थके हुए होंगे, इतनी गर्मी है, तो इतना आसान नहीं होता है कंडीशंस के साथ अडेप्ट करना, और दो दिन बाद मैच ही है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
यहाँ पर अगर मनीष पांडे को टीम इंडिया खिलाती है तो मनीष पांडे को आप तीन नंबर पर ट्राई कर सकते हैं, और इस वजह से ट्राई कर सकते हैं क्योंकि अभी जब एक क्वाड्रेंगुलर सीरीज हुई थी तो इंडिया बी के लिए उन्होंने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी, सौ के ऊपर की एवरेज, और आउट नहीं हुए पूरे टूर्नामेंट में।
हम्म। बिल्कुल।
तो मनीष पांडे को यहाँ पर खिलाना चाहिए। ओपनिंग आपके पास शिखर धवन और रोहित शर्मा रहेंगे ही। तीन नंबर पर अगर राहुल नहीं खेलते हैं तो आपके पास मनीष पांडे हैं। चार नंबर पर महेंद्र सिंह धोनी खुद आएंगे, पाँच नंबर पर केदार जाधव, छः नंबर पर अगर टीम इंडिया मौका देगी तो अंबाती रायडू को भी देगी, क्योंकि दिनेश कार्तिक को शायद बाहर ही रखा जाएगा। सात नंबर पर आपके पास पांड्या है, तो ये आपके सात बैट्समैन हो गए।
हम्म।
इसके बाद अगर आप गेंदबाजों की बात करेंगे तो गेंदबाजी आपकी फिक्स है। यहाँ पर युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव खेलेंगे ही खेलेंगे, और साथ में आपको दो पेसर्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो बुमराह भुवनेश्वर शायद वर्ल्ड की बेस्ट जोड़ी है अभी वनडे क्रिकेट में ये।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये टीम कॉम्बिनेशन कुछ इसी तरह का होना चाहिए। अगर चेंजेस दिखेंगे तो केएल राहुल और मनीष पांडे के बीच दिखेंगे, दोनों खिलाड़ियों में से कोई एक खिलाड़ी है जो खेलेगा।
अभिलाष, आपको क्या लगता है ये जो हांगकांग का मैच है, हम बात कर रहे हैं सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान के बारे में, लेकिन ये हांगकांग का मैच अगर इंडिया जीत जाती है तो कहीं ना कहीं ये कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा ये हमारी टीम के लिए?
बिल्कुल, मैं तो कह रहा हूँ श्रुति कि ये मैच प्रैक्टिस मैच की तरह लेना चाहिए, और ऐसा नहीं है हांगकांग को आप हल्के में नहीं आंक सकते हैं।
बिल्कुल।
यूएई को यूएई में हरा कर वो क्वालिफाई करके आई है वो टीम, तो कहीं ना कहीं हांगकांग की टीम बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है।
हम्म।
और जिस तरह से उनके आंकड़े हैं, मैं अभी कल देख रहा था, करीब पिछले एक साल में उन्होंने अड़तीस मैच खेले, अड़तीस में से उनतीस में उन्होंने जीत हासिल की, और बड़ी बड़ी टीमों के खिलाफ आयरलैंड, अफगानिस्तान, जिम्बाब्वे को हराया हुआ है। तो हांगकांग की टीम ऐसा नहीं है कि कोई ख़राब टीम है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि भारतीय टीम के साथ मोमेंटम रहेगा। अगर पाकिस्तान से उन्हें भिड़ना है, थोड़ा सा प्लेयर्स को प्रोटेक्ट भी करना पड़ेगा, आपको अपने दिमाग में रखना पड़ेगा कि हमें कौन से खिलाड़ी से क्या काम लेना है, क्योंकि बैक टू बैक डेज में मैच है। अठारह को आपके साथ आपका हांगकांग के साथ है और उन्नीस को आपका पाकिस्तान के साथ मैच है।
बिल्कुल। पाकिस्तान के साथ।
और दुबई में गर्मी बहुत ज़्यादा है, सैंतालीस अड़तालीस डिग्री टेम्परेचर, कम टेम्परेचर नहीं होता है।
हम्म।
और मेरे ख्याल में यहाँ पर या तो आप अपने बल्लेबाजों को थोड़ा सा रेस्ट दे दीजिए, या फिर आप उन्हीं खिलाड़ियों को खिलाइए जो आपके लिए बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आप पीछे मुड़कर नहीं देख सकते।
जिनका फिटनेस लेवल भी जो है उनको गवाही दे कि वो बैक टू बैक।
बिल्कुल फिटनेस लेवल, मैं, मैंने यही इसीलिए मनीष पांडे की बात की कि मनीष पांडे ने यो-यो टेस्ट में ये दिखाया है, विराट कोहली का उन्होंने तोड़ा है रिकॉर्ड, 19.2 उनका जो है रेशियो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं मनीष पांडे आपके लिए एक बहुत उपयोगी प्लेयर साबित हो सकते हैं।
चलिए दोस्तों, तो ये थी हमारी asia cup के बारे में आपके लिए जानकारी। अब और भी हमारे मैचेस के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलें। धन्यवाद।